नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट करप्शन 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग जानेंगे सूचना अधिकार अधिनियम के तहत लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा किस प्रकार राज्य सूचना आयुक्त के साथ साथ आवेदक को भी गुमराह किया करते हैं तथा इसके बावजूद भी सूचना आयुक्त द्वारा भी पीआईओ पर उचित कार्रवाई नहीं की जाती है और अंत में सूचना उपलब्ध करवाने में भी विफल रहते हैं। दोषी साबित होने के बावजूद भी अब सूचना आयुक्त द्वारा यह कहा जाता है कि आपको अभिलेख की प्रमाणित छाया प्रति आरटीआई एक्ट के तहत नहीं दी जा सकती है। आप लोग देखें, यह ईमेल से लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा आयोग को प्रतिलिपि भेजा गया था, जिस पर मैंने आपत्ति भी लगाया है। इस पूरे बात को आप लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे, ध्यानपूर्वक डेट याद रखेंगे। इसमें कहते हैं, उपयुक्त विषय के संबंध में सादर अंकित करना है कि प्रसंगाधीन पत्र अधोस्तरिक कार्यालय को दिनांक सत्ताईस सात इतना को प्राप्त हुआ, सत्ताईस सात बाईस को प्राप्त हुआ। प्रसंगाधीन पत्र में प्रवीण श्री प्रवी परिवादी श्री प्रवीण कुमार शर्मा द्वारा यह शिकायत दर्ज है कि सूचना उपलब्ध कराने हेतु चार सौ चौवन रुपये की मांग छः माह के बाद उन्हें सूचित किया गया था। अति अतः अधिनियम के अंतर्गत वे मुफ्त सूचना पाने के अधिकारी थे, परंतु उन्हें मुफ्त सूचना नहीं दी गई। इस संबंध में अंकित करना है कि परिवादी श्री प्रवीण कुमार शर्मा का सूचना प्राप्ति हेतु आवेदन प्रपत्र को इस कार्यालय को लोक सूचना पदाधिकारी समाहरणालय मधेपुरा के पत्रांक इतना दिनांक चार तीन दो हज़ार बीस के माध्यम से दिनांक छः छः दो हज़ार बीस को प्राप्त हुआ और इस कार्यालय के पत्रांक पाँच जीरो एक नौ दो दिनांक सात छः दो हज़ार बीस के द्वारा परिवादी श्री प्रवीण कुमार शर्मा को चार सौ चौवन रुपये शुल्क जमा करने की सूचना रजिस्टर डाक से दी गई। इस प्रकार तीस दिन के अंदर परिवादी को सूचित किया गया। अतः परिवादी का यह आरोप कि छह माह के बाद उन्हें सूचना सूचित किया गया है, बिल्कुल ही झूठा और निराधार है। उल्लेखनीय है कि 24 मार्च 2020 से कोविड नाइन्टीन के कारण लॉकडाउन के चलते सरकारी कार्यालय बंद थे। परिवादी प्रवीण शर्मा को इस कार्यालय के पत्रांक इतना दिनांक इतना के जरिए नामांतरण अपीलवाद संख्या इतना के कोर्ट डायरी से संबंधित सूचना बिना किसी शुल्क के रजिस्टर डाक से पूर्व में भेजी जा चुकी है। अतः परिवादी का यह आरोप उन्हें मुफ्त सूचना नहीं दी गई, बिल्कुल ही झूठा और निराधार है। अब यहीं आप लोग ध्यान रखेंगे कि यदि वो सूचना मुझे सौ समय दिए होते तो उन्हें मुझे शुल्क जमा करना पड़ता, लेकिन चूँकि वे सूचना नहीं दिए इसलिए बाद में वे मुझे निःशुल्क सूचना उपलब्ध करवाए हैं। यहाँ ध्यान देने के बात है कि एक तरफ वे कहते हैं कि उन्हें मुफ्त सूचना दिलाई गई है, दूसरी तरफ वे कहते हैं कि वे तीस दिन के अंदर ही परिवादी को सूचित किया गया था। मैं इस संबंध में आप लोगों को ध्यान आकर्षित करना चाहता हूँ कि यदि मैं समय पर सूचना उपलब्ध करवाने हेतु आवेदन दिया और उसमें यदि मैंने शुल्क नहीं जमा किया तो वह मेरी गलती हुआ करती, तो फिर वे मुझे झूठी सूचना क्यों दे रहे हैं कि उन्हें ससमय शुल्क के लिए तीस दिन के अंदर भेजा गया था और फिर दोबारा लिखते हैं कि उन्हें मुफ्त सूचना दी गई। इससे ही साबित होता है कि लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा कहीं न कहीं आवेदक और सूचना आयुक्त को भी गुमराह किया जा रहा है। सच्चाई यह है कि आप लोग हमेशा ध्यान रखेंगे कि मैंने भूमि सुधार उपसमाहर्ता कार्यालय को ही आवेदन हाथों हाथ दिया था, लेकिन वे कह रहे हैं कि मुझे समाहरणालय मधेपुरा द्वारा प्रपत्र को भेजा गया था। इस प्रकार ये लोग जानबूझकर आवेदक के साथ साथ सूचना आयुक्त को भी गुमराह कर रहे हैं। देखिए, यह मेरा प्रपत्र को है। भूमि सुधार उपसमाहर्ता को मैंने अट्ठाईस बारह उन्नीस को ही उपलब्ध कराया था और इसका रिसीविंग भी है। मैंने हाथों हाथ यह आवेदन रिसीव करवाया था कार्यालय में जाकर, जिसमें लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा मनमानी की गई थी। बाद में वे लोग रिसीव कर फिर काट दिए थे, क्योंकि तीन नंबर में देखें उन्होंने मुझे कोई दिनांक नहीं दे रहे थे। इस पर मैंने जब आपत्ति लगाई तो वे रिसीव को काट दिए। फिर मैंने कहा ठीक है, जब उपलब्ध करवाइए, तब उसके बाद उन्होंने रिसीव किया था। यह है अट्ठाईस बारह उन्नीस की बात, लेकिन यह छः महीने बाद मुझे शुल्क के लिए भेजते थे, जिसका प्रमाण मेरे पास है, आप लोग याद रखें। देखें, यह है छः सात दो हज़ार बीस को यह दो सौ सत्ताईस पन्ने के लिए चार सौ चौवन रुपये की मांग किए थे। यही मैंने शिकायत किया था। बाद में ये लोग दो सौ सत्ताईस पन्ना भी मुझे उपलब्ध नहीं करवाया, जिसमें मात्र मुझे देखिए इसमें भी लिखा हुआ है दो सौ सत्ताईस पन्ना, वे मुझे मात्र साठ पन्ना उपलब्ध करवाए हैं। आप लोग देखें, वो भी कब, अट्ठारह बारह दो हज़ार बीस को, लगभग एक वर्ष पर वे दो सौ सत्ताईस पन्नों में से मात्र साठ पन्ना ही उपलब्ध करवाए हैं। इस प्रकार ये लोग जानबूझकर सूचना आयुक्त को भी गुमराह करते हैं और आवेदक को भी गुमराह करते हैं। जब मैंने यह साबित सूचना आयोग में कर दिया तो सूचना आयुक्त सीपी चौधरी द्वारा अब कहा जा रहा है कि यह सूचना अधिकार के अंतर्गत दे नहीं है। इस प्रकार मेरे आवेदन को तीन बार सुनवाई करने के बाद, प्रमाणित होने के बाद वे खारिज करना चाहते हैं। मैंने इस संबंध में तीन ग्यारह दो हज़ार बाईस को सुनवाई कराया हूँ, लेकिन उन्होंने अब लोक सूचना पदाधिकारी के पक्ष में बोलकर यह कह रहे हैं कि यह सूचना अधिकार अधिनियम के तरह दे सूचना नहीं है, आपको बाज़ाब्ता नकल निकलवा लेनी लेनी चाहिए। जबकि मैंने इस संबंध में भी आवेदन दिया, लेकिन लोक सूचना पदाधिकारी द्वारा संपूर्ण अभिलेख की प्रमाणित छायाप्रति नहीं दे रहे हैं। इस प्रकार आप लोगों के साथ यदि होता है तो आप लोग भी सूचना आयुक्त के खिलाफ भी राज्यपाल या हाईकोर्ट में अपील ज़रूर दायर करेंगे। मैं भी इस अपील को दायर करने का प्रयास करूंगा। आप लोग अवश्य इस चैनल को सपोर्ट करेंगे, जिससे मुझे भी बल मिलेगा और इस प्रकार मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ते हुए आप लोगों का भी कुछ सहयोग कर सकूंगा। जय हिंद।